Now let's look at the uh, uh, approach uh, in this case. Uh, इसके अंदर uh, जैसे कि uh, मैंने बताया कि हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर से ज़्यादा अगर हम uh, दें तो कुछ लोग हैं जो कि उस पर स्पेंड करने को तैयार होंगे और कुछ हैं जो कि फिफ्टीन और वन फिफ्टी के दरमियान पे करने को तैयार होंगे। अभी जो सिनेरियो है उसके अंदर फिफ्टी रूम्स की uh, हम uh, वो ऑक्यूपाई करवा रहे हैं by charging hundred and fifty dollars. Let suppose हम इसकी कीमत बढ़ा देते हैं तो फिर इस केस के अंदर हम कितने लोग आ, इसको आ, इस होटल में रहने को तैयार होंगे, या हम फिफ्टी से कम करके फिफ्टीन डॉलर जो कि वेरिएबल कॉस्ट है और वन फिफ्टी के दरमियान अगर कोई प्राइस रखते हैं तो तब कितने लोग होंगे बुकिंग कराने के लिए। This is same demand curve and this is basically your variable cost. तो हमारे पास लोग हैं जो कस्टमर आ सकते हैं जो कि इससे ज़्यादा और इधर से कम पर तैयार होंगे। अब हमने ये देखना है कि हंड्रेड फिफ्टी से कितना हम कम करें और हंड्रेड फिफ्टी से कितना हम ज़्यादा करें। दो प्राइसेस वो कौन सी हैं जहां हमारी जो रेवेन्यू है वो मैक्सिमाइज हो जाएगा। तो हम इसके अंदर लेते हैं हंड्रेड डॉलर्स की प्राइस एंड टू हंड्रेड डॉलर्स की प्राइस। अब इसके बेसिस के ऊपर हम अगर इसको देखें तो उसके अंदर टू हंड्रेड डॉलर्स की अगर प्राइस है तो there will be इस डिमांड कर्व के बेस पर थर्टी रूम्स जो हैं वो टू हंड्रेड डॉलर के बेस के ऊपर ऑक्यूपाई हो सकते हैं। जबकि अगर हम हंड्रेड डॉलर्स की रखें प्राइस जो कि इधर हिट करती है तो सिक्सटी की जो रूम्स हैं, सिक्सटी रूम्स पर नाइट वो ऑक्यूपाई हो सकते हैं। तो उसके अंदर से ये है कि सिक्सटी में से थर्टी अगर टू हंड्रेड पे कर रहे हैं तो बाकी थर्टी बच गए जिनको सौ डॉलर के ऊपर इधर अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो उस बेसिस के ऊपर अगर हम कैलकुलेट करें तो वो क्या आता है कि hundred minus fifteen variable cost multiply by thirty, ये वो हैं जो कि वन फिफ्टी से कम पे करने वाले हैं, और फिर two hundred minus fifteen multiply by thirty, ये वो हैं जो कि वन फिफ्टी से ज़्यादा पे करने वाले हैं। तो टोटल अगर हम करें तो एटी वन हंड्रेड की हमारे पास रेवेन्यू जनरेट हो जाता है, जबकि पहले हमारे पास सिक्स सेवन फाइव ज़ीरो डॉलर्स का रेवेन्यू जनरेट हो रहा था जब हमने एक प्राइस रखी थी। तो इस तरह हम अगर इसको मैनेज करें तो हमारी जो रेवेन्यू है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और सब्सटैंशियली इंक्रीज़ हो जाएगा। इसके अंदर तरीका क्या होगा कि पहले शुरू में आप 200 पर बुकिंग करेंगे और जब वो डेट करीब आएगी और अगर रूम अच्छे खासे बच गए तो you can lower the price और उसके अंदर बुकिंग हंड्रेड डॉलर के ऊपर करना शुरू कर दें और उसको कवर कर लें। तो ऑन द एवरेज ये आपके पास इस केस के अंदर रेवेन्यू जो है इस तरह आप अचीव कर लेंगे।